एक महापुर्शोया ए विद्वान मैं जिकर करांगा मुसल्मान विद्वाना दा कारण ए यह भी जदों सिख वड़े आई करदा ए ना अपने गुरूदी ते सानुएक पुलेखा पाद ता जान्दावी सिख शर्दा वास होके ते वद काट गल्ला अपने गुरूदी शान विच कह जान दे ने शिख जजबातीयों के अपने खस्म दी वड़े आई दे विच वद काट बोल बोल जान दे ने एक गल्दा ख्याल रख्यों भी पांडे आपने इसलाए जान दे दे कहरां दे पांडे शलोने बड़े उखे जे अपनी थाड़ी विच काचवी काचवी पे आवे ते यसी हीरा कहके बड़े आउने यादे अगले को लीरा आवे ते आखी दा काचदा टोकडा लई फर दा पर गुरू गोबिंद सिंग ऐसा पांड़ा ऐसी ओधी चमक है सिखाने ते अपने आने ते बड़े आया या जदों पांज वक्त दे निमाजी लोका ने ओधी चमक तक की ते उना दी कल्मने मी आर मानलई भी यदी चमक व्यान नहीं कीती जासा नहीं इड़ा बड़ा एक म शा महम्मद लतीफ कवीजी वड़े विदवानो ते गुरू गोबिंद सिंग दी शान दे विच कुझ दासी देओ गुरू गोबिंद सिंग दी वड़े आई दे विच कुझ दासी देओ ते शा महम्मद लतीफ ने कल्म लई जो कहते समुंदर नू ब्यान करंदा जतन कर्ण लगा है होवेगा वड़ा कवी होवेगी योदी कवियां विच महानता पर तू इस गल नू समझला है समुंदर अगे बुलबलयां दी यौकाद कुछ नहीं हुँदी समुंदर के शलां दी यौकाद कोई नीव दी शा महम्मद लतीफ ने कल्म लई चुक कहिंदा होदे किन्ने रूप लिखां वोदे किन्ने घुन ब्यान करां जेस पाखनूवी कल्म चुक दाहां यू मालूम हुंदा अभी मेरी कल्म ये समरथा नहीं राख दी भी गुरू गो गोबिंद सिंग नू बयान कर सके अज लिखन लगा ते कल्म चुक के जेड़ा पहिला बोलो ने लिखिया है कैंदा गुरू गोबिंद सिंग वर्गा दुनिया ते कवी नहीं होया ओ ज्यादा त्या नल सुन जेना दी पूश नू वाट चड़या रहिंदा दसम बाणी दे पाख दी बात सुनके तो आनू दसां दसम बाणी दी बरकत कैसी है तो आनू एवी दसां भी दुनिया दे उते कोई दूजी कल्म नहीं होई गुरू गोबिंद सिंग दी कल्म दा जो मकाबला कर सके एक गल तुसीं वेखी वेगी जेड़ा कवी उन्दा ना कवी एक आथ च एक आथ चों देने नर्मदेल लुंदेने नर्मदेल चोई नगमे फुट देने नर्मदेल कवी मैदाने जंग विच तलवार नहीं चला सकता ते मैदाने जंग विच तलवार चलाउन वाला कठोर चे तसूर मा कदे कल्म नहीं चला सकता दुनिया चे तुने पाख एक चश श्रीर विक पैदा नहीं होई एक लौता ही गुरू गोबन शिंग ऐे उन्는 कुद खुदा नहीं करने गिदे जनने रफदार नालों लुदी तलवार चल्टिया है उन्स ब्हुद्टी च किने नोगोन लुदी तलवार कुद्धी तकी है देड़ दूनी नौ को आलवार ते कल्म चला सके एवे ते नहीं ना नंदलाल नों कहना पे आखन लगा परदु आलम शाहा गुरु गोबिंद सिंग्ग ए आलम ते की लोक ते प्रलोक दा अगर कोई मालक है ते गुरु गोबिंद सिंग है दूजा रब केड़ा लबदा फिरता है अगर खुदा है गुरु गोबिंद सिंग्ग है गुरु गोबिंद सिंग्ग नों वड़ा कोई रब नहीं है उदा ही निर्गुन शरूप है गुरु गोबिंद सिंग्ग सर्गुन शरूप होके आये ने वह शाह महमद लतीफ ने कल्म लई चुकते केंदा भी गुरु गोबिंद सिंग दी कल्म वरगी रफतार किसे विच नहीं है मैं जाबसहवदी उदारंदमांगा समाएना नहीं है पांच रूप ब्यान कीते ने शा महममद लतीफ ने गुरु गोबंद्स छिंग दे ते पंजा विच लिखना पैगिया भी पंजा विच ही गुरू गोबंद शिंग अवदी आए उदे तुम वद के ये पांच गुण किसे होर दे विच नहीं हो सकते वो महापुर्श लिखता है अखन लगा कहिंदा मैं कीवे ना भी जमना दे ताटते बैठा है कुमल दिल होके हाथ विच कल्म लेके बाणी प्या लिखदा है पौंटा से बइठा है जाब से प्या लिखदा है इसलाम जगत दे विच जे पुछिए ना भी महम्मद जी दी वडियाई किस करके है हर रहबर्दा पैगंबर्दा हर तर्मदा अद्व करना शिखदा फर्जय पर सेरसी केवल गुरू गरंस है बगेच कमने है साड़ा इस्ट गुरु नानक है वो किसे ने पुछे आप मुसलमान वीर नू भी त्वाड़े विच मनाओत की है सारे पैगंबरां चो महान पैगंबर तुसी क्यों महम्मद जी नू समझ देओ कहिंदे दसा परमातमा दे सौ सिफ्टी नाम अगर दुनिया ते कोई जानदा है ते ओ केवल महम्मद जी ने इस करके सवा लख पैगंबरां विच्चों ओ सर्वोच मन दे आशी सिफ्टी नाम कर्म नाम जो जो साड़े ते कर्म करदा हो ही उदे नाप पैदेने किरपा करे ते यसी कहदने किरपालू है दया करे ते नाप पैगया दे आलु आए रैम करे ते रहीम केदने करम करे ते करीम क ness पाव के जो जो एसान साड़े नल करदा है उनुं कर्मनाम कैदेने जो जो कर्म साड़े ते करदा है सिफ्टी नाम तो कहें दे दी अल्ला तो लेदा बट दस्वीद ए 101 मनकेने तो उस मनके ते अल्ला दा नाम जब देने ते ओदे तो लेदा जड़ी ये ना दी माड़ा है मुसल्मान वीरां दी ओदा जड़ा मेर तो लेदा सौ मनका है तो सौ इसलई है क्योंके मुहम्मद जी ने सौ सिफ्टी नाम उचा रहा है खुदा दा ते मुसल्मान वीर केंदे साड़े विच मनावता है भी मुहम्मद नालों वर के खुदा दे नाम कोई जानदा नहीं है ते ना जानी सकया है ते मैं कई वर सोचदा हुना भी गुरू गोबिंद शिंग दी माणी नू गैरां दी चोली पाउन बालिया उनना महम्मद जीनू सिर्मा और मनलिया क्योंके सो सिफ्ती नाम खुदा दे ना ते तूं कदे जाब सहब होशो हवास विच पड़े आई ना ते नू कदे गुरू गोबिंद सिंग दी कलम दी बरकत समझीना लगी कैसा पागाएं तूं सो नाम उस महां पुर्ख ने उचारे हैं उन जेड़ा सो नाम है ना दुनिया ते बड़ा परचलत होया अदल अफू रहीम करीम अजीज अजीम इस सो नाम ने उदे उन जेड़ा सो नाम है उचार दिता ते महमद जी सवा लाख चो सिर्मावर मने गए दुनिया ते सिर्मावर मने गए इमाम बड़ा मनका इमाम ते खुदा ते उदे तो लेदा सौ नाम 101 नाम कहिंदे ने ते सौ नाम मुहम्मद जी ने ले आदा आए ते जदों जाब सेब पड़े ना कदीदो गुरू गोबिंद सिंग महाराज ने ए बचन शुरू वेच लिख दे भी ए ना समझे ओ वे गुरू दी कल्म जो लिखन लगी है किसे हंका आरवास में लिखन लगा है तव सर्ब नाम कथा कमन कर्म नाम बरनत सुमत तव सर्ब नाम तेरे सारे नाम कौन कथन कर सकता है कौन कथन कर सकता है कौन कथन कर सकता है कोई नहीं कर्म नाम बरनत सुमत जो जो अहसान तूं दुनिया ते कीते मैं ओ नाम तेरे जाव सहव विच लिखन लगा है वो दी कलम किस रफतार नल चल दी है ते आंदे हो इसलाम जगत दा पैगंबर सौ नाम लवे ते महानता हो गई उस दी दूसरे बनने कुल कहना दा मालक खुद खुदा गुरु बोबंद शिंग दे जामें विच आया कलम लई चुक पॉटा सहव दी तरती ते लेके कलम बैठ गया ते जाब सहव लिखन लगा नाल कैन लगे भी मैं कर्म नाम जेडे ने उनादा सिकर करन लगा हां ते जदों तुसी बारी पड़ो ते आनवे चावेगा भी उन्हें कोई दास नाम नहीं लखेगा जदों लखन लगा दासां तो अगे नांग गया सौ तो अगे नांग गया महुमद जी ने सो नाम लखेया ते बले बले या दुनिया उते गुरु गोबंद सिंग दा जाव सहब बड़े ओ कई सो नाम लिख देते ने ओधी कलम दी बरकत तके बड़े बड़े महम्मद यारा दी कलम विकी पह जान दी है सिखात तैनुए समझ ना लगी भी गुरु गोबंद सिंग दा दाइरा इड़ा है वड़ेओं वड़े पैगंबर जिस खुदा दे सो नाम जान दे ने गुरु गोबंद सिंग दे हयारा नाम जावस है विच लिख गया है याद रख ओदी कलम दी ताकत तैनुए सो करके एक दी महांता है ते जिने हयारा लिखे असी कैद है गुरु दी बाणी नहीं है दीन दुनिया दे मालक गुरु गोबंद सिंग ने ऐसे एकलोते कवी ने अर्पी की फार्शी की संस्कृत की जेदी कलमते आए नाच दी है ठीक है कोई थुरंदर विद्वान होवेगा संस्क्रेता कोई वड़ा विद्वान अर्पी फार्शी दा होवेगा कोई इंगलिश दा होवेगा पर कुल कैनात दे स्मुचे इल्मानू एक बंदा जानदा होवे एक गुरु गोबंद सिंग तो लेदा दूजा नहीं दिख़दा कोई जे अर्पी फार्शी विच लिखदा है ते मैं कैना विजे फिर्दोसिया जीनदा होंदा शान अमा लिखन वाला फिर्दोस जीनदा होंदा जे के ते गजनी दा महान कवी फिर्दोस जीनदा होंदा महमूद दी वड़ियाई लिखन वाला फिर्दास जीदा हुन्दा ते अपनी रचना ते हया आविच डोब जहता भी मेरी रचना ते कुछ भी नई गुरु गोविन सिंग दी रचना दे या कि इटा वड़ा कवी ते जे संस्कृत दी गाल करोना अव जाब से विच की है मैं थोड़ा जय तो अडेना जिकर करांगा तुसी रोजो दी बाणी विच पड़ देओ गुरु गोवन सिंग दी कलम दी बरकत तुसी रोज वेख देओ ते साहिब सचे पात्षा गुरु गोवन सिंग केंदेने पुच्चांग परियात शांद नमस्तवंग अकाले इस संस्कृत है नमस्तवंग अकाले नमस्तवंग किरपाले इस संस्कृत है नमस्तवंग तैनु नमश्कार है संस्कृत दे बोलने इक्के बाणी दे विच संस्कृत ले आया है उसे जाब सेव दे विच थोड़ा जया तुसी अगे चले जाओ अकाल लबजवी संस्कृत आया अकाल तो रहत नमस्तमंग भी संस्कृत आया अगे थोड़ा जया आजवो पगवती शांदत वाय परसाद एक रचना दे विच गुरू गोविंद सिंग ने कलम चुक के संस्कृत लबाद की लिखे आया के जाहर जोहूर है ए अर्बी भार्सिया ते आन देओ के जाहर जोहूर है के हाजर हजूर है जाहर लबज के छूआया है पंजाबी दा थोड़ी है गुर्मखी दा थोड़ी है जाहरा ये अर्बी दा लवज है ते जाहरा दा मतलब उन्दा प्रगट सुरूप जेड़ा दुनिया ते प्रगट है के जाहर जोहूर है जोहूर की उन्दा है जोहूर भी अर्बी दा लवज है जोहूर दा मतलब है चमतकारी बड़ा चमत कारी एक शंद विज़ संस्कृत लिख गया दूसरे शंद विज़ अर्वी लिख गया ते तीजे विज़ फार्शी लिख दिन दा के रोजी देहंद हैं रोजी देहंद हैं के राजक रहिंद हैं रोजी फार्शी दा बोल है रोजी दा मतलब शंग्या की है रोटी ये थे आके फार्शी लिख रहा है अगे चले जाओ राजक ये वी अरजी दा अरबीदा लबज है रिद्ग देन वाला मैं हैर आना ब्याली वर्यां दी उमर है उदी दन्यावी ताउरते वेचते बजुर्गियां दा मालको खोदा बैठा है ते जिन्निया पाशामाओ दसुम गरंथंदर सर्बलो गरंथंदर लिख गया है पुल कहना दा मालको गुरु गोमिन सिंग बताली वर्यां विच जो कर сभिया जिनने इल्मानु त्आडे समणे ब्याहन कर गया एई शड़ो ब्याली सालते हमर बडी थोडी याए त्आडी मेरी ब्याली सोवरावी उमर हो जेते पाशानी सहीं सिख्याφ नहीं सेख सकते- इनियां पाशा सिख्या नहीं सिख्य सकते- क्योंकि गुरु गोवि किसे दी कलम नहीं है कि शोटे संद बाल वस्ता विच ने ते संगता बड़ा जोरलोन गुर्टेक भादर सही वड़े हो गए नहीं बच्चे नू सखाई ये कोई विद्या श्काई ये ते गुर्टेक भादर सही मुश्कुराद देने मुश्कुराओं देस लई ने विए लो मौलवी व्याकरण सुखंदा आयर भी फार्शी दी गुरुगोवन सिंग कुझ बोल दे नहीं कोल कहना दा मालक कुझ बोल दा नहीं ये मौलवी कहनदा जी सिखो कुझ दे सिखो ते कहनदे मौलवी याद राखा व्याकरण पर आके कुराण दिंगा आईतां में आज सिदिगां आईताई सणा दमाते किमें लगे गाता है उमर की है उमर की है जदों गुरुत एक भादर शैब दे कोल पहुंचे ने नंदांदी पुरी पटना सेबतों पांचे वरे ते उमर है शारी ते पेज़दता है पड़न ते अर्भी फार्शी सिखनी ओवे व करन ओ ते नूं कुरान दिया आईताँ सुना दियां ते मौलवी उंगणा मुह में च पाके गई दाभी एसुमर वेच आईतां किमें सणाओंगे गुल कहनात दे मालक गुरु गोबंद संग ने कुच्छनी आईताँ सुनाया ते मौलवी जेदा सिना जेदा सिखाउन आया सी तुमें हच जोड के ओ गोबिंद राय दे चरना विच बैठ के जेडा सिर कदे काबे तो लेदा कदे किदरे चुक्या नहीं सी ओ पंज वक्त दा निमाजी मौलवी जेदा सिर कदे काबे तो लेदा किदरे चुक्या नहीं सी गुरू गोबिंद सिंग नू वली अला दा हाथ वर डंड़ाओत करके ते चरना ते इसेर राख देता ये पलेखा कट देए वी तो आड़े साड़े का क्यां वरगा बाबा गोविंद राये या नहीं द्वैते एक रूप है गयो खुद खुदा है गुरु गोविंद सेंगर हाँ है ठीक है को अड़ी मेरी सुर्ती कुझे वाली याते समुंदरां दी समझ कुझे विच नहीं समौंदी जाब सैव दी समझ सानू नहीं आउंदी जदों समझ नहीं आउंदी ते कैद ने गुरां दी पाणी नहीं पाणी विच कमी नहीं सी समुंदर शरसार है परया है ब वेखाते हो दे वरगी कोई कलम नहीं चला सकेया तुसी हैरान रह जाओगे पार्त वर्ष दी तर्ती ते इस तरी नूँ पैर दी जुती क्या लोकाने चंडी दी वार उचारी ते चंडी दी वार दे नाल इस्तरी जात दे अंदर ऐसी सूर्बीरता फूक दिती वी हर इस्तरी माई पागो बनके हाथ विच तलवार लेके दे लखाँ दे सामे टकरोन लाग पई ओधी कलमदी बरकत दे नाल सवाल लाख दे सामने नचनला दन्दाए गुरु गोवंद सेंगा एनी रफ्तार है ओधी कलमदी पैर दी जुत्ती कहिंदे सानलोक सेरवेच बजण दे कावल बना अंधता इस्तरी आनू गुरु गोवंद सेंग दी चंडी दी वार दे गुरु गोवंद सेंग दे दीन दुनिया दे मालक दे कलम दे जड़े अखर ने असीम बरकतान दा मालक अमुले अखरां बारे शा महम्मद लतीफ कहिंदा कोई दुनिया ते गुरु गोवंद सेंग वरगा कभी नहीं होया ना होवेगा कोई कभी नहीं होया ၜे थोड़ा ही समा नंगे आद वड़ैई करके कीक भेंदा है यू कर जिन ना हथां विछ बंगानी ॆ युद नेड़े विछ तल्वार आगई फेंदा मैं लिख रहे आसी गुरु गोवन सिंग वर्गा कभी नहीं है ते दुनिया ते कोई कभी में तलवार फड़दा नहीं विख्या गुरु गोवन सिंग ने आज इना हथां दे विटर फड़ लई है ते किसे ने पुछे आसी भी कैसा जंग लड़दा है तेड़ा होय जाई कभी जेदी सारी उमर लिखतां विच नंग गई तेनू शेस्तर दा ग्याहन कोई नहीं है वो जांग किदांदा लड़दा है ये के ते पुछना वया ते बचितर नाडक नू पुछे ओभी गुरु गोवन सिंग जांग किदांदा लड़दा है दीन दुनिया दे मा अलग बुरु गोवन सिंग पात्षा पंगानी दे मैदान विच खलोते ने योही हाथ ने जिथे कदे कलम चल दी है एक मैं तो अडेनाल हूर शांज पामा एक मेनों मिल पे या पाड़ा खाली खड़कदे बढ़े ने आा नी मंदे सीय। NEW औ suis हम दो विजोनदे शीयों नी मंदे अ बाणी नी मंदे ओ बाणी मंदे मैं शोचांबी 400 वरे तो खाली सा बाणी-बाणी-बाणे नुमान दा तो आन्नू कोण मंदा है वाणीं बाणा ते यह रहाए चड़ती कला विर तवानू कोण मांदा था तर्क बादी मैख मेंनू ते तर्क की कीता है कहिंदा जाब शैव बेचना जिन्नेवी नामने ना जिन्नेवी नाम ये ते कौपी कीते गए ने ये ते चीटिंग होई है ये ते गुरू गोवन सिंग शहिव पुराण विच्छों लएने शैद शेव पुराण वाल त्यान ही ना दता ते सुनी सुनाई गाल चुक लई दीन दुनिया दे मालक गुरु गोबंद सिंग ने हयारा नाम लिखे ने जाब सह विच ते शिव पुराण विच शिव जी दी महादेव दी बड़े आई है ते हयार नाम उदा लिखे आए ते आन्देव शिव पुराण विचे हयार नाम लिखे आए ते शिव पुराण दे विचे एक जिकर रहुदा आए काल काले काल काले लवज अंदा है ते ओही लवज गुरू गोबन सिंग महार आई दी कल्म विच्छो निकल के जापस है विच्छंदा है ते एक दो नामें वो राड़ जान किसे दी लिखत नाल ते एक ऐद दे जी ये ते सनातन मतियां दा हिंदुआ दा गरंथ है फिर कल नू मैं कैदमां अल्ला पाकम पाक है अल्ला लवज गुरू गरंस है विच्छंदा ते कल नू जे कोई पूच्छो के गैदवे भी ये गुरू गरंस है विच्छंदे मुसल्मान वीरां दी लिखता है दे वो बड़े बड़े रहबरो नाम नहीं जान दे जेड़े गुरु गोविंद सिंग जान दा है ते तुँ अपनी चोली प्या हीरा क्यों कट-कट के लोकानी चोली पा रहे हैं अथ्य तेनु दसधेक शेव प्राण विच नां देने ऊँ ते फिर्दू ग्रण्स विच वी युदह फिर शेव पणक आरहूंद सिंग्राण्सषय है विज़ओने ने कल नूँब ही कैदो के दू어요 कि योभी हिंदू वी ली लिखता है गुरु गरंशेव चंदा है दुर्गा सोट मर्दन करें धूर्ग 394 तो नन अल्या आगया पicio नशेश्चन वेय दूप दिंसाखे जिएयो एवकर यॉष्चन का 10 मरन टमालों यव तो बेद उच्छर है ब्रह्मा आगया दुर्गा आगया राम आउदा है क्रिशन आउदा है यही बोल दसम विच्छंदे ने जे किसे और गरंथ विच आगये किसे और मातदा गरंथ है ते सारे गरंथ चोके उना दी चुड़ी बाद होगे रबदा वास्ता है वेस कुझे नूँ वड़ा कर असीम बुद्धी दे मालक गुरू गोबिंद सिंग दी सीमा तू नहीं जानदा तेरी बुद्धी दी एक सीमा है ते सीमा उन करके इस कुझे दी एक सीमा है ते कुझे वेच समुदर नहीं पहिंदे तू मुन करना हो तू कह आख स्मूंदर दी भक 2020 मैं श्मार नई सकती ना समझांबे किसे ग्जानी त्यानीकों पोच लहादा कैंची लाएं popular ट्रूर पिश्टे ये आ साव समझाया है गुरू गरंत सेव ने गुर की करनी का है तावो गुरू की करदा है ओ तेरी समझ विच नहीं पवेगा वह सरबाग्या है गुरू दी मातलय के जीवन सफला करला है गुरू की कर सकदा की नहीं ए तेरी समझ विच नहीं आवेगा तेरी समझ तो बार है क्योंक कलम जिस हाथ कलम उस हाथ ने तलवार फड़ ले उस हाथ ने कमान फड़ ले आ दे हरी चांद बड़ा खिड़या अहं कार दे नशे वेच खिड़या पंगानी दे मुकाबले ते मुकाम ते बुरु गोवन सिंग दे सामने हो गया ते कहिंदा फकीरा बड़ा सुने आएं भी तेरे तीर दी तार बड़ी है बड़ा सुने आएं भी तेरे तीर दा निशाना खाली नहीं जान्दा बड़ा सुने आएं तेरा तीर पत्थरां दे सीने चीर दिन दा आएं राज पुताने दा सबतों सूर्बीर जो दा हरी चंदा जो तेरे सामने आएं तीर कट दे वेखां पला हरी चंद दा सीना मी चीर सकदा आएं तीर कट दे वार कर ते कुल कहनात दे मालक गुरु गोवन सिंavier भाथ शा इन्देए भी गुर्णानक दा कार ठकीर अगे क्रिक देवी पेला वार नेकी कर दा क्योंके गुर्णानक दे कारंदर पहिलां पीरी है ते फिर मीरी है पहिलां पगती नांग हल बने ते फिर शक्ती वर्ती दी है हरी चंदा वार तूं कर संखेव वेची कमा हरी चंदा वार तूं कर ते हरी चंद ने सोचया भी असी ते समझ दे सी तक्स ते बैंदा है पुलिटीकली बड़ा स्याना होएगा येते पोडा निकले आ येते साथ निकले आ इनू इन्हीं मी समझ नहीं है असी है यार मेरे कुल फ़ाओ जाए अचाली बंजा माला भेरन वाले साथ जे लई फिर दा चोड़यां वाले उत्तों दुश्मन नू पहला मुखा दे रहा वार करन दा इदी खैर नहीं लग दी हो उनू समझ नहीं है भी एच्छे बंदे दा मुकाबला खुद खुदा नाल है ते राबनल लड़के गिदडां दी डार राबनल लड़के वाज दे नाल तितरां दी डार दा शेरां दे नाल गिदडां दी डारदा मुकाबला नहीं हुँatives घिन्ती जिनी मर्जी होए वार कीता वार ते कोडे ते वार कीता केंदा सुनया बड़े बड़े परभतानू रहोंद जानदा अ कोडा तेरा ते गुरू गोवन शिंग केंदा वार कर समाखरावना करवार कर पैला वार कुडे ते करदता ते पोडेनू बापुने अड़ी लाई गुरु गोबन सिंग ने ते कुडा चंचलोया ते वार कान दे कुडों खैके नंग गया हरी चांदकोपे कमानग संभारं प्रथम बाजियं मान तालं प्रहारं कान ताईं ताद ते चाड़ के तीर खेच के दे कलगीतर पाध्षा दे प्रथम बाज यंग, ताण बाण प्रहारं अय ताण के कोडेवाल शड़ता बापुने लाई यड़ी, कोडा होया चंचल, कोडेनु तीर खयके कन दे नालदी खयके जदू तीर ग्याना नांगा रांगोड ग्यार इचंग दाभी मेरा ते अज तक वार खाली नी ग्या दे कलगी तार कहिंदे फकीर अजे भी फकीरी वेच्चा है, सुमुंदर अजे भी शांत है, हरी चंदा याद करेंगा कदे तूंवी, कदे कोई मान दा वलवला मन विचना रह जावे, जा दूजा वार भी कर हरी चंद सोचीं पए गया भी, इसाद तलवार लेंदा है, शकार खेड़दा है, सूर में राख़दा है, नीती तों जानू नहीं है, दूश्मन नू ते पहला वार करनदा मोकानी देईदा, इन्हें दूजा दे दता है, ले कहिंदा विर गोविंद राई मेरा वार संबल ते कुल कैनात दे मालक गुरु गोवन सिंग कोडे ते, दूजा वार हरी चंद ने कीता है, दीम दुनिया दे मालक कहिंदे उन्हें तक्या मेरे वल दुतिया, ताक कह तीर मोको चलायं, रख्यो दैव मैं कान श्वैके सिधायं, दूजा तीर कहिंदे मठेदा निशाना ला के छड़िया, ताक के छड़िया, दे भागु कहिं दे परमातमा दी ऐसी किरपा होई, मच्छे विच लगण दी बजाए, काननल खेके नंग गया, छूं करता, दे तो आडे मेरे वर्गा वे ते आए, दींगा मारनियां शी वेखो मेरी सूरमताई, तीर मेरे लगा नहीं, ते कलगीतर बागु हाथ जोड़ के कहिंदा मैं कुछ नहीं कीदा, मेरे निर्गुन सुरूप ने रख्यो दैव मैं कान श्वैके सिधायंग, उन्हें रख्या दुती है, गुरु गोविन सिंग केंदे खुदा ने रख्या दुती है, दूजा वार खाली चला गया, निमो जणा होके हरी चंदा, तठे जे मनना कहिंदा कलगीतर तो आडी वारी ये तीजा वार कर लवा, ते गुरु गोविन सिंग, ओ, दर्दा परे दिल दा मालक वे खोदेच दयाकिनी कहिंदे हरी चंदा, याद करेंगा, गुजरी दे दुलारे दा कदे वार खाली नियु जान अखीरला मौका है, एमें कोई वलवला मन विच दब्या न रह जावे भी किते इक मौका कलगीतर ने होर दिता हुंदा दे तर दीते सुट लेना सी, ते भकीर आजवी भकीरी वेच आया, गुरुनान कदा कार आजवी पीरी वेच आया, इस्तों पहला के मीरी आथविच ले लेवे शगती आथविच लेवे जाते इनू तीजा मौका देता, दुनिया दे किसे जंग विच वी कदे किसे राजे ने दूसरे राजे नू तिन वार करन दा मौका नहीं देता, एड़ा देलते मेरे बापू गुरु गोवंद सिंग दा यह और किसे दा नहीं हो या, चरफतार बदल जान्दी, डाइरेक्शन बदल जान्दी, तीर के दे ओर चलेया जान्दा, उन तेट वालनू छटता, आपे शाती छूतीर बढ़ेगा, मतेर बढ़ेगा, पलेखा ए पैगेया उनू लगेया भी शैद गुरु गोवंद सिंग पांज पूतक शरीर पाओदां जंगा लडियाने जीवन काल विच कोई माई का लाल रूहे जमीन ने जम्या नहीं, जेडा गुरु गोवंद सिंग दे सामने खलो सके आवे, जेडा गुरु गोवंद सिंग नू हरा सके आवे, रब नू हराया नहीं जा सके दा, रोज पढ़ देओ, हजूर गया गुरु गोवंद सिंग बढके दुनिया तिय द्या वार कर हरी चंदा, तै तीसरा वार हरी चंद ने कीता, तै जदों तीसरा वार बापू दे किता नृहा अधल्यम चैलते तीरया वारं के तीजा वार कहिंदे मेरे ते कीता दे सिद्धा वार आके कमर कसे ते लगा कमर कसे नूँ चीर के, मखमल दे कपडे नूँ चीर के, चमडे दी पेटी नूँ चीर के ते पेट नाल टकरा गया ते बचतर नाड़क लिख रहे सांते तोडे मेरे वर्गे गुरु नानक दे दर्दे कूकरां पुछे आभी जदों पेटते लगा बापु कोई नुकसान नहीं हो या ते दीन दुनिया दे मालक कहिंदे चुभी चिंच चर्मं कशू घायना आयं कलंके वलंग जान दासंग बचायं चोंज लगी चोंज पेटते जाके चोंज खुमी तो नहीं वेच जाके चोंज लगी पर कहिंदे फिर मेरे निर्गुण सुरूप ने कलंके वलंग जान बचाएंग पेटी ने तीर डख लिया माडा जया पेट नूँ खै गया कईदे जदों पेट ते मामूली जई चोट लगी ते मैं क्या हरी चंदा हुण तू तरले भी लमे जा जेडे महादेवनू ते आउना एं किछन विशन नूँ ते आउना एं राज पुताने दा राजा आयते आला हरी चंदा क्योंके गुजरी दे दुलारे कोड़ों तैनूं खुद काल भी नहीं बचा साकता कट के पठे चो तीर कुल कैनात दे मालक गुरु गोबंद सिंग ने खपराजया तीर कंताइं खिचया चाड़ के तंदते मान बड़ा सी वलैती जी टालते हरी चंद समाति न norm ने ताल कटके मोड़ों शींग they thasamina कीथी कुछता मेराकीव गहार लवेगा। गुरु गोवन सिंग्धे में पहल नहीं करता बला चार की दर्मिया आम धम बात तद्बीर तीरो तुफंग आम धम जदों सेरों पाणी नंगे लाचारो के कैंदे में तलवार ते तीर चुकदा हरी चांद ने तिनवार की ते गल ना बनी गुरु गोवन सिंग ने खपरा तीर कड़िया चाड के तांदो ते कान ताइं खेचके जदों कुल कैनात दे मालक गुरु गोवन सिंग ने चड़िया ते सिद्धा जाके हरी चांद दे टाले ते लगा जिस टाल ते मान बढ़ा सी भी वलायती टाल कोई चीर नहीं साकता ते तुसी रोज पड़ देओ जबाय बान लागेओ तबाय रोस जागेओ करंग लायक मानं हनं बान तानं काटके तंदताईं तीर और कानताईं खिचके छड़िया जाके टाले विच वर्जा जिस वलायती टाल दा मान सी हरी चांदनू जिस संजोधा मान सी गुरू गोबंद सिंग दे तीर ने टाल ते शाती एदा चीर दिती जमें मखणनू शुरी चीर दिया पुठा होके तर्दी ते डिगा थे जदों जरनेल ओडजान जदों वाज ओडजान दे तितर तुतर ते नाली ओडजान दे फवजा ओडगन्या गुरु गोवन सिंग सहीव सचे पाज़ानू सिखा क्या बापू तेरी तलवार दी तार कोई नियू चल सकदा तू जित गया हैं वेख मेरे कलगी तर्दी निमरता दूमें हाथ जोड़के केंदे नहीं गुरु गोवन सिंग केंदे नहीं ए मेरी जित किछे है मैं जितन नहीं सी सकदा मैं जितन दे जोग नहीं सी मेरा जेडा निर्गुन सुप है न दूमें हाथ जोड़के बापू केंदा परणं त्याग पागे सबै तरास पागे पाई जीत मेरी क्रिपा काल के रीकेंदे काल दी किरपा नल जांग जते आए जिनीर अफ़तारो दी कलम दी है उनीर अफ़तारो दी तलवार दी है ए दो गुन बयान कीते ने बाकी तेन गुन कल नू बयान करांगे कल दे समागमा विछ समाइदी समापती है उपर हो गया समा नाल नाल फिर समापती ते कल नू गुरता गदी ते इतिहास ते अगम बोद इतिहास ते चनना पौन दा जतन करांगे संगता दा तनवाद परबंद कांता तनवाद महापुर्श शोबित ने स्टेज देना दा तनवाद है दीन दुनिया दे मालक गुरू गरंत सहीव जी दा कोटान कोट तनवाद गजवज के फते बलव वाः गुर जी का खालशा वाः गुर जी की फते